It's a show that does not only tickle your funny bone, it fractures it.
गुस्ताखी माफ चाहूंगा मल्लिकाए क्रिंज, आपके रूह अफ़ज़ा में थोड़ा काला नमक डालने के लिए। इस शो में जो सबसे बड़े फ्रैक्चर हैं वो हैं आपके जोक्स और आपकी होस्टिंग। हाय गाइस, मैं हूं शांतनु और तुम्हें पता है जिस बिल्डिंग में मैं रहता हूं वहां पे कल नोरा फतेही आई थी अपने कनेडियन दोस्तों से मिलने, और तुम्हें हंसाने के चक्कर में पिछले हफ्ते मैंने जालिमा कोका कोला पिलाने को औंधे मुंह लिटा लिया और भुज को तो मैंने घोड़ी बना लिया था। <laughs> मिल के नहीं गई इस चक्कर में मेरे से, वो नाराजगी के चक्कर में, तुम्हारे चक्कर में ना यार मैंने अपनी फीलिंग्स को तो बब्बू गोशा बना लिया है। ऑनेस्टली सेइंग देखना है इन्हें। तो भैया इस हफ्ते आया नेटफ्लिक्स पे एक ऐसा शो जिसको देखने के बाद मुझे एक बात तो बिल्कुल कंफर्म हो गई कि नेटफ्लिक्स की टीम ने ये वाला शो अपने दिमाग पे जोर लगा के नहीं बनाया, उन्होंने ये शो बनाया अपने उल्टे पैर की फटी एड़ी पे जोर लगा के। थिंक फटी एड़ी, think how do we waste money. और फिर तुरंत नेटफ्लिक्स की टीम को डिवाइन इंटरवेंशन हुई और उनको रियलाइज हुआ कि अभी तो हमने मिमी बनाई है और फिर रे भी तो दी थी और हसीन दिलरुबा भी बनाई थी। बस यही इतना अच्छा और बैक टू बैक अच्छा कंटेंट नेटफ्लिक्स इंडिया पे नहीं मांगता है। और अच्छे कंटेंट के हाईवे पे चलते चलते नेटफ्लिक्स ने लिया एक यू टर्न, गोल चक्कर से मारा एक लेफ्ट और जाके दे मारी अपनी तेल खत्म, ब्रेक फेल और पंचर स्कूटी क्रिंज से भरी नाली में। और वहीं से उपज हुई इस साल के रिप्टिकल स्टेल पिकल ब्रेन लिटल शो की, जिसका नाम है comedy premium league.
Hey everybody and welcome to Comedy Premium League.
तो भैया लूज इलास्टिक वाली पैंटी जैसे इस शो में है कुछ ऐसे चुनिंदा सूडो वो क्लाउड चेजर्स जिनको बहुत जबरदस्त जानलेवा गलतफहमी हो चुकी है कि वो हैं कॉमेडियंस,
क्या बोलती पब्लिक? I'm Natasha Rathore.
और ये बहुत आर्डेंटली और होल हार्टेडली बिलीव करते हैं अच्छे जोक्स ना लिखने में, क्योंकि भैया गालियां तो है ना।
बहनचोद बहनचोद बहन की लौड़ी।
भड़वी। चुप बहन की लोड़ी।
और हाँ, इस पूरे के पूरे शो को कुछ दो या चार अच्छे कॉमेडियंस, सीजन्ड कॉमेडियंस की बैक पर बिल्कुल भी मार्केट नहीं करा जा रहा है।
It's like working with an angry Pokemon.
Still relevant. Tell me.
These are facts.
ये शो एक ग्लेयरिंग एग्जांपल है ऑफ the fact कि नेटफ्लिक्स सिर्फ उन सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के साथ कंटेंट बनाना चाहता है जिन्होंने सूडो वोकनेस की तूतड़ी पीट पीट कर भीड़ इकट्ठी कर तो ली है अपने सोशल मीडिया पर, बट जब बात आती है when it boils down to actual talent, वहां पे इनके हर पेपर में कंपार्टमेंट केस आ जाते हैं।
After that very lonely and horrible 2020, it's time for group trips again.
तो सोम बाजार में लगे सिंघाड़े की रेड़ी जैसा ये शो शुरू होता है और पहले एपिसोड में इंट्रोडक्शन होती है, you know who it is, you don't like her content, you know she is the queen of Cringeakistan, the one and only original founder and CEO of Indian cringe comedy Prajakta. मुझे जोक्स नहीं आते, क्रिंज करना हो तो बुला लेना कोहली।
तुम पांचवें एपिसोड में निकल सकते हो, मैं छठे तक हूँ।
तो इन मोहतरमा ने बड़ी ही मसरूफियत और बड़ी ही महरूमियत से करा है क्रिंज डांस, क्रैक करे हैं back to back, back to back, back to back ऐसे जोक जो सुनने के बाद आपके बाइल डक्ट और आर्टरीज में ब्लॉकेज तो पक्का है।
घरेलू गिलहरीज, <laughs> a team so good you'll go nuts over them. Nuts over them.
और स्टेज पे आते ही मोहतरमा ने ना आव देखा ना ताव, झट से अपने क्रिंज का बस्ता खोला और वहां से निकाली बेधड़क झूठ बोलने के 101 तरीकों की आर एस अग्रवाल और छूटते ही बोल दिया ये झूठ।
Bringing you 16 of India's biggest Stars of comedy.
सोलह अच्छे कॉमेडियन, सोलह अच्छे कॉमेडियन। मियां कसम टिकटॉक के छह रंग वाले बालों और पेंसिल फिट वाली जीन्स पहनने वाले लौंडों की इस शो में सिर्फ दो से चार कॉमेडियंस हैं जो काफी अच्छे हैं। बाकी सारे के सारे बिना टिकट कटाए रेलगाड़ी की छत पर ट्रैवल करने वाले यात्री हैं जो तारों में फंस जाते हैं और इनकी कॉमेडी उतनी ही अपीलिंग है जितना सोनू निगम अपीलिंग था जानी दुश्मन में।
I would like for Prashasti uh, to do the little bahu dance.
फिर कोहली मैडम दूसरा झूठ बोलती हैं,
Aw, you think I read your comments? Cute. It's not true. I read your comments.
नहीं नहीं झूठ, कमेंट तो तुम नहीं पढ़ती, क्योंकि अगर तुम कमेंट पढ़ती होती तो ऐसे राक्षस के पेशाब जैसे जोक्स नहीं मारती। और इस बहुत फनी शो में बहुत फनी टीम्स हैं और उन बहुत फनी टीम्स के बहुत फनी नाम हैं, जो फनी नाम मैं तुम्हारे को बताऊंगा और जैसे ही नाम आएगा उसके बाद तुम्हारे को और मेरे को मिलके हंसना है, क्योंकि वो नाम फनी है guys, okay.
First up, we have the lovable Langurs. अगली टीम है नाजुक नेवले. Next are the team Gharelu Gilharis, Idgaf Iguanas.
And then these cringe dances in the team introductions for what?
Guys!
इस क्लिप में ध्यान से देखो, स्काई गुप्ता को दिख रहा है कि ये दोनों औरतें दबा के क्रिंज कर रही हैं, वो भी अंदर ही अंदर कह रहा है, मुंह हिला रहा है इधर उधर, मैं कहां जाऊं कहां छुपूं। जैसे डायनासोर ध्वस्त हो गए थे एस्टेरॉइड से, वैसे हम सारे ध्वस्त हो जाएंगे, मैं तुम्हें बता रहा हूं, अगर मल्लिका दुआ को किसी ने कॉमेडी करने से नहीं रोका जल्द से जल्द।
We are very sensitive, nice people, लेकिन वक्त आने पर हम सांपों की सकते हैं।
<laughs> बाय गॉड पूरे के पूरे शो में केआरके के स्पाइक्स की तरह चुभते हैं इसके सारे के सारे जोक्स।
आपकी किडनी मुझे बहुत पसंद है, मैं ले जाऊं प्लीज प्लीज घर ले जाने दो।
<laughs> और जहां क्रिंज करा देने वाले जोक्स नहीं होते इन मोहतरमा के पास, वहां ये अपनी आवाज थोड़ी सी मोटी करती हैं, अपने छह साल पुराने वाला Instagram वाला कैरेक्टर निकालती हैं और उसकी स्कूटी पेप को पेलने लग जाती हैं, किसी को पता ही नहीं चलेगा ये तो <laughs> जो पांच छह साल पुराना है।
So that's us. नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, बस अच्छी राइम स्कीम चल रही थी।
और फिर हमारे नंगे गीले बदन पर गीले तौलिया की तरह चटाक देने से चाटा तो तब पड़ता है जब स्क्रीन पर आती हैं साउथ अफ्रीका के जमुना पार की भौजाई यानी कनीज सुरका, और इनको यहाँ पे लगता है बड़ी डेंजरसली कि पहले तो ये हॉट है और उसके ऊपर से इनको लगता है ये कॉमेडी कर सकती हैं।
Because we're going to be partying every night and sleeping during the day, all right?
एक जगह पे तो कनीज भौजाई ने लौंडों के क्रॉच को बोल दिया भैया बहुत बढ़िया package.
Pick this once in a lifetime package. Oh no, this package is for me.
अब यहां सोचने वाली बात यह है कि अगर कोई लौंडा किसी लड़की के बारे में ये वाला जोक मार देता तो कनीज भौजाई ट्विटर पे अपनी चटाई बिछा के वहां मिर्चियां कूटने लग जाती मिसोजिनी के ट्वीट्स के।
It's going to be a room that can fit 20 boys in what I like to call hunk beds. <laughs>
अरे भैया ये डॉली बिंद्रा लुकअलाइक को कोई समझाओ कि ब्लो जॉब बोल देना कोई फनी नहीं होता है।
Sex with me is like a cigarette I'll put in my mouth and blow.
तो कनीज सुरका की डबल टोन दूध से बनी हुई टेस्टलेस कुल्फी जैसे जोक सुनने के बाद मुझे इतनी ज्यादा हंसी आई, <laughs> ओह my God, इतनी ज्यादा हंसी आई कि मेरी सुंडी में दर्द होने लगा। And then I thought what is the time it is, it is a letter writing time. Dear, मैं बोलता तुम्हें कनीज, अगर ना होती तुम और तुम्हारी कॉमेडी इतनी बदतमीज। देखो भौजाई, अपने साउथ अफ्रीकन एक्सेंट में टंग रोल करके आदमियों को ऑब्जेक्टिफाई करना और सस्ते संतरे के छिलके की तरह गंदे गंदे सेक्सुअल जोक्स मारने को कॉमेडी नहीं कहते। इस शो में तुम्हारी पीड़ाजनक परफॉर्मेंस देखने के बाद ऑडियंस इसी निष्कर्ष पर पहुंची है कि चाहे फ्लाइट बैन खुले ना खुले, थर्ड वेव आए ना आए, हम सब एकजुट होकर पैसा कॉन्ट्री करके तुम्हें हिंदुस्तान से साउथ अफ्रीका जल्द से जल्द रवाना करना चाहते हैं। वहां जाके अच्छे से वो खो जाना, या हमें सोने ही दो। Of course not laughing at your jokes, what do you think we are mad? Indian audiences. एक सेगमेंट में तो आउटराइट बॉडी शेमिंग करी गई है इस शो के अंदर, चाहे वो तन्मय की हो चाहे वो किसी और मोहतरमा की हो, through and through body shaming करी गई है। And Netflix and these guys thought that they can actually get away with doing this because ये अपने आप को ब्रांड सोशल मीडिया पे वोक बॉडी पॉजिटिव इन्फ्लुएंसर्स की तरह करते हैं।
That the whole world revolves around him. थोड़ा और साइज बड़ा, it actually will also.
As fast as Tanmay gave up on his weight loss journey.
Please give it up for my three lovely teammates, Tanmay Bhatt.
और यहीं अगर कपिल शर्मा अपने शो पे किसी लड़की को मोटा बोल दे, किसी औरत को मोटा बोल दे, तो ये सारे के सारे अपनी सूडो वोक भेड़ बकरियों को लेके चल पड़ते हैं ट्विटर पे कपिल शर्मा को कैंसिल करने के लिए। मुझे थोड़ी सी उम्मीद थी sumukhi suresh से कि बढ़िया कंटेंट लेके आएगी, अच्छे जोक मारेगी, बट उसने भी इस आधे सड़े आलू बुखारे जैसे शो में सिर्फ और सिर्फ गाली गलोच किया है, क्योंकि that's that's how woke people do comedy are.
भड़वी बहन की लौड़ी।
और अगर कनीज भौजाई ब्लोजॉब वाला जोक मार सकती है तो भैया sumukhi suresh कैसे पीछे हटेगी? इसको भी तो एक थका पिटा सा भद्दा सा सेक्सुअल जोक मारना है।
I'm sure when she's coming also, no, she's not happy. She's going, मैं आ गई, मैं आ गई, मैं आ गई.
<laughs> बाय गॉड तुम्हारा सीएनएस और स्पाइनल कॉर्ड तो तब चटक जाएगा और तुम अपनी मुंडी मुंडालोगे जाके अगर तुम परफॉर्मेंस देख लोगे रिताशा राठौर की, यानी the worst performer of this entire show.
I used to be fat and now guys I'm uh, loose.
Just like Sumukhi Suresh, she also tries to get away with body shaming because she was a former fat girl and she thinks that I am so woke and I am so body, body positive on Instagram and on social media कि भैया मुझे कोई क्या कुछ बोलेगा।
There was a time when I would have slept with Samay, but then I lost 25 kgs.
मैं तुम्हें अभी तीन सौ इकहत्तर रुपए पेटीएम करूंगा अगर तुम रिताशा राठौर के एक भी जोक पर हंस दो।
And I don't think तुम वहां जाके बोले कि Hi, my name is Prashasti and I'm here to audition for IIM Lucknow and these are my profiles. <laughs> ऐसे एडमिशन मिला था वहां बहन।
There are literally scenes where Ritasha cracks a joke and there's zero response <laughs> from the audience और साथ ही साथ बाकी कंटेस्टेंट्स को भी पता है बहन चो पता नहीं क्या कबाड़ बोल रही है ये।
I need a push-up bra for my arm.
Not a single damn joke that comes out of Rytasha's mouth is funny, which confirms the fact that she's not a comedian. She's actually in this circle of wokeness because she brands herself as a very woke person on the internet. On a serious note, guys, मेरे को बिल्कुल समझ नहीं आता इन कॉमेडियंस के जो nasty double standards हैं। इन्होंने एक पूरा सेगमेंट किया है बॉडी शेमिंग के ऊपर और दबा के रज के बॉडी शेमिंग करी है वहां पर। अब ये उसको जैसे भी जस्टिफाई करें कि भाई सार्केज्म है या हमारे एक्ट का पार्ट था, whatever it is, it's not justified. If in 2021 you are still using body shaming as one of your comedic tools to make people laugh, you are a very poor comedian. वो तो दिख ही रहा है। बट अगेन, अगर कोई और बंदा इनके वोक सर्कल से आउटसाइड का बंदा ऐसा कुछ करता तो ये वहां पे भाले लेके पहुंच जाते उनकी गांड में चुबाने के लिए। इन्होंने भैया स्काई गुप्ता जैसे बढ़िया टैलेंटेड बंदे से भी क्रिंज करा लिया।
My self जोगी भाई, मैं जोगी जोगी।
और Aadar Malik as overrated as always, बेसिर पैर के jokes।
It started with something with the lasun.
प्रशस्ति सिंह के जोक्स तो तुम्हें डिसाइफर करने पड़ेंगे, पता नहीं क्या लैटिन में अंग्रेजी बोलती है वो भैया, पता नहीं क्या वो उर्दू में हिंदी बोलती है, मुझे कुछ समझ नहीं आता कि उसको बोलती क्या है। जोक्स आधे से ज्यादा किसी को नहीं समझ आएंगे उसके।
तो उन्होंने कहा नहीं मेकअप लगाना पड़ेगा मस्कारा के साथ बाल भी क्रिम्प करने पड़ेंगे।
जो थोड़ा बहुत इस डूबती नैया को बचाया है वो बचाया है भैया rohan joshi ने, उरूज अशफाक ने, tanmay bhatt ने, अमित टंडन ने, samay raina ने और राहुल दुआ ने। अमित टंडन एक बहुत सॉर्टेड कॉमेडियन है, पर यहाँ पे वो फिट ही नहीं हो रहे हैं। जो भी वो जोक मारते हैं किसी भी सेट में अगर वो पार्ट लेते हैं तो इट जस्ट फील्स ऑफ. वो आपको भी देख के लगेगा, वो ऑडियंस बेचारी को भी देख के लगता है कि भाई ये क्यों ही है इस शो के अंदर। स्काई गुप्ता और samay raina जैसे टैलेंटेड लॉन्डो को भी अंडर यूटिलाइज किया है, वो बेचारे भी ऑकवर्ड हो रहे हैं क्योंकि उनको पता है कहीं ना कहीं हम लोग क्रिंज कर रहे हैं। तो भैया चार एपिसोड है इस हॉरर शो के और बाय गॉड की कसम मैं ढाई पौने तीन एपिसोड से आगे नहीं देख पाया। वहां तक भी मैं कैसे पहुंचा, मेरी दाई आंख में नस पे नस चढ़ गई है और कल से मेरे बहन जांघों के बीच में खारिश नहीं रुक रही। एंड ऑनेस्टली सेइंग गाइस, अगर कंपैरिजन करा जाए कपिल शर्मा एंड कंपनी और ये सारे लोगों का, तो भैया barring a few from this gang, मैं बता रहा हूं आप लोगों को, and you know it deep down inside कि ये लोग लाइट ईयर्स बिहाइंड है कपिल शर्मा की कॉमेडी टाइमिंग से। और जो भी है वो जैसी भी वो कॉमेडी करता है, I am also not a very big fan of his, but again उसकी कॉमेडी के आसपास भी नहीं फटक सकते ये लोग सालों तक। तो भैया कब्रिस्तान में नाइट वॉक लेने से ज्यादा खतरनाक और भयंकर ये शो को देखने से अच्छा है Ustraa के चैनल पे जाओ, वहां पे मेरा नया वीडियो आ गया है, लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है, उसका ट्रेलर देखो अभी। हे गाइस, सिंस इस हफ्ते तुम में से एक ने भी, किसी ने भी मेरे से बिल्कुल नहीं पूछा कि मेरे ग्लोइंग लाल गालों का असली नुस्खा क्या है, लेकिन फिर भी मैं तुम्हारा भाई हूं, इस हफ्ते मैं तुम्हारे को जबरदस्ती बताऊंगा कि वो नुस्खे क्या हैं जिनसे मेरे गाल एकदम लाल लाल हो गए। शो में कुछ कुछ इंस्टेंसेस, कुछ कुछ सेट्स फनी हैं, बट अगेन वो जब तक फनी तक पहुंचेंगे तुम लोग गिव अप कर दोगे भैया। इतना इतना ज्यादा खराब है इसका फर्स्ट एपिसोड कि तुम सेकंड और थर्ड एपिसोड को देखने की मोटिवेशन ही किल हो जाती है। तो गाइस ये था मेरा review cringe premium league का, और अगर ये वीडियो तुम्हारे को अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करो, और ये लो भैया सोया मिल्क जैसी एक प्यारी सी पप्पी।
थिंक फटी एडी थिंक। <laughs>